कहते हैं कि एक महानुभाव वेल्डिंग की दुकान पर जॉब किया करते थे और दिन रात मेहनत करके वो अपने जैसे तैसे घर का गुजारा चलाया करते थे। उनके भीतर सिर्फ एक ही भावना थी कि मेरा पूरा परिवार सुखी रहे और उनको दुनिया की हर सुख और सुविधा मिल जाए। कहते हैं कि उनके एक ही बच्चा था और वो बच्चा धीरे धीरे बड़ा हुआ तो पिताजी ने उसे एक अच्छे स्कूल में दाखिला दिला दिया और वो बच्चा पढ़ाई करते करते बड़ा होने लगा। बच्चे की इच्छा थी कि मैं एक बड़े कॉलेज में जाकर के पढ़ाई करूं, हाई लेवल की कॉलेज में जाकर के पढ़ाई करूं, लेकिन परिवार की आर्थिक स्थिति सामान्य और वो लड़का भी पढ़ने में औसत दर्जे का था, सामान्य दर्जे का था। बड़ी कॉलेज में उसका दाखिला नहीं हो पाया और उसे सामान्य कॉलेज में ही एडमिशन मिल पाया और उसने अच्छे से पढ़ाई की और उसने अपनी स्नातक की परीक्षा पास की, वो ग्रेजुएशन हो गया और ग्रेजुएशन होने के साथ ही उसको एक नौकरी भी मिल गई और उसने पढ़ाई छोड़ ली और उसने नौकरी पर ध्यान देना शुरू कर दिया। और कहते हैं कि उसकी धीरे धीरे पदोन्नति होने लगी और वो अच्छा खासा संपन्न हो गया, परिवार की स्थिति भी अच्छी हो गई, लेकिन फिर भी उसके पिताजी वेल्डिंग की दुकान पर जॉब करने का काम निरंतर उन्होंने जारी रखा ताकि मुझे कभी अपने बच्चे के सामने हाथ फैलाना ना पड़े। और कहते हैं कि जब उसके लड़के की पदोन्नति हो गई तो वो धीरे धीरे ऐशो आराम तलब हो गया, उठते हुए खर्चे करने लगा। पिताजी ने उसकी शादी भी कर ली, उसके बच्चा भी हो गया और जब उसने और तरक्की कर ली तो अपना एक नया घर बनाया और अपने मम्मी पापा को छोड़ करके उस घर में रहने लगा, अपनी पत्नी के साथ, अपने बच्चे के साथ। लेकिन थोड़ी तरक्की क्या हुई, वो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाया और उड़ते हुए खर्चे करने लगा, ऐशो आराम की जिंदगी जीने लगा, बिना मतलब के खर्चे। और परिणाम धीरे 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 उसकी आर्थिक स्थिति थोड़ी कमजोर हो गई और स्थिति यहाँ तक पहुँच गई कि वो अपने बच्चे की फीस भी ढंग से जमा नहीं करवा पाता था, समय पर जमा नहीं करवा पाता था। एक बार उसके पिताजी बीमार हो गए और बीमारी इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई कि अब उनसे काम होने नहीं लगा। तो उन्होंने उस वेल्डिंग की दुकान से जॉब छोड़ दिया, घर आ गए। ये सोचने लगे कि चलो अब मैं अपने बच्चे के पास जाकर के रहूँगा और अपने पोते का लाड करूँगा और शांति की ज़िंदगी जीऊँगा। और कहते हैं कि उसके मम्मी पापा उसके घर पर आए और कहने लगे कि हम बीमार हैं, हमारा जॉब भी छूट गया है, तो मेरे लिए कुछ पैसे की व्यवस्था कर ताकि मैं डॉक्टर को दिखा करके आऊँ। जैसे ही लड़के ने यह सुना तो लड़का आग बबूला हो गया कि पिताजी मेरे पास क्या है आपको देने के लिए, मेरे पास कुछ नहीं है आपको देने के लिए। अरे ना तो आपने ढंग से मेरी पढ़ाई करवाई, ना तो आपने मेरे लिए ढंग के कपड़े बनवाए, ना मेरे बचपन की इच्छाएं पूरी की, और आज मैं जैसे तैसे नौकरी करके अपने घर का खर्चा चला रहा हूं और आप उसमें भी मांगने के लिए आ गए। मैं आपकी व्यवस्था कैसे करूं? प्लीज आप वापस चले जाइए। और जब पिताजी ने यह सुना तो पिताजी का दिल टूट गया, आंखों से आंसू आने लगे कि मैंने क्या सोचकर बच्चे को पाल पोस कर बड़ा किया था और आज मेरा ही बच्चा मेरे सामने ऐसा व्यवहार कर रहा है। कहते हैं उसके मम्मी पापा वापस अपने पुराने घर चले गए और ये लड़का एक बार अपने ऑफिस के कामकाज में उसका किसी गांव में जाना हुआ और जब वो गांव में जा रहा था तो उसने देखा कि एक दस साल का बच्चा गुब्बारा बेच रहा था। उसको देख करके बड़ा आश्चर्य हुआ कि इतना छोटा सा बच्चा गुब्बारा क्यों बेच रहा है। उसने बच्चे को पास में बुलाया और पूछा, बेटा क्या बात है, अभी तो पढ़ने के दिन हैं, खेलने कूदने के दिन हैं और तुम इस कड़ी धूप में गुब्बारा बेच रहे हो। तो उस बच्चे ने कहा, अंकल अंकल क्या बताऊं, कुछ समय पहले मेरे पिताजी का एक्सीडेंट हो गया था, उनका एक हाथ कट गया और फैक्ट्री वालों ने उनको काम से निकाल दिया, अब वो कोई काम नहीं कर पाते हैं। मेरी मम्मी जैसे तैसे नौकरानी का काम करके घर का खर्चा चलाती है। मेरे मन में आया क्यों ना मैं भी अपने परिवार का सहयोगी बनूं और इसलिए सुबह स्कूल जाता हूं, रात को पढ़ाई करता हूं और दिन भर गुब्बारा बेच करके कमाई करता हूं ताकि मैं अपने परिवार में सहयोगी बन सकूं। जैसे ही उसने ये सुना तो वो एकदम हक्का बक्का रह गया कि इतना छोटा बच्चा और इतनी बड़ी सोच, इतनी महान सोच। उसे अपने पिताजी की स्मृति हो आई और उसके मन में आया, ओहो धिक्कार है मुझे, ये इतना छोटा बच्चा होकर के भी अपने माता पिता के प्रति इतने बड़े भाव रखता है और मैं इतना बड़ा होकर भी अपने माता पिता के प्रति दुर्भाव रखता हूँ, धिक्कार है मुझे। और कहते हैं कि वो अपना काम पूरा करके सीधे अपने पिताजी के यहाँ पहुंचा, अपने मम्मी और पिताजी को प्रणाम किया, धोख लगाई और उनसे दोनों कान पकड़ते हुए माफ़ी मांगी कि पिताजी पिताजी, माताजी माताजी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने आपके साथ अभद्र व्यवहार किया, बुरा व्यवहार किया, मैं इसके लिए क्षमा मांगता हूं, मैं आपका मोल समझ नहीं पाया, मैं आपका महत्व समझ नहीं पाया। अरे आपने अपने सुख की रोटी छीन कर मेरे लिए सुख की रोटी की व्यवस्था की, अपनी हैसियत से ज़्यादा मुझे पढ़ाया लिखाया और बड़ा किया, और मैं आपके मोल को समझ नहीं पाया, इसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूं। याद रखना, हे माता पिता, क्या आपका कर्ज मुझसे अदा होगा? हे माता पिता, क्या आपका कर्ज मुझसे अदा होगा? अरे अगर आप हैं नाराज तो क्या भला खुदा मुझसे खुश होगा? वो लड़का सुधर गया और अपने माता पिता की जम के सेवा करने लगा, उनका सहयोग करने लगा, उनको सब तरह की खुशियां देने लगा। ये घटना हमें सिखाती है कि हमें कभी भी अपने जीवन में अपने माता पिता का तिरस्कार नहीं करना चाहिए। अगर आप अपने माता पिता का तिरस्कार करते हैं तो सावधान, आज आप जो है सिर्फ और सिर्फ उनकी बदौलत है। अब करने की बारी हमारी है और अब हम उनकी सेवा करें और उनको इतनी खुशियां दें, इतनी खुशियां दें, इतनी खुशियां दें कि वो हमारा नाम लेते हुए भी गौरव महसूस कर सकें। याद रखिएगा, जो आंख बंद करके प्रेम करे उसे प्रेमिका कहा जाता है, जो आंख दिखा दिखा कर प्रेम करे उसे पत्नी कहा जाता है, लेकिन जो आंख बंद होने तक प्यार करे उसे ही माता और पिता कहा जाता है।